हेलो बच्चों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। बच्चों, Haryana sarkar के द्वारा पिछले सत्र के अंदर जो टेंथ, इलेवेंथ और ट्वेल्थ के जो स्टूडेंट थे उनको ई अधिगम योजना के तहत Free Tablet बांटे गए थे और टू जी बी पर डे के हिसाब से आपको डाटा फ्री दिया गया था, सिम कार्ड दी गई थी, चार्जर दिया गया था। तो ये सारी की सारी चीज़ें आपको फ्री में प्रोवाइड करवाई गई थी। लेकिन अभी अभी एक अपडेट आया है जिसके तहत आपको वापस से ये टैबलेट, सिम कार्ड, चार्जर सारे के सारे वापस से जमा करवाने होंगे। तो इस नोटिफिकेशन के अंदर हम देखने वाले हैं कि किस तरह की अपडेट है, सारी बातें इस वीडियो के अंदर हम करने वाले हैं। तो वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखते रहे। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, क्योंकि हरियाणा बोर्ड से रिलेटेड हर एक अपडेट आपको यहाँ पे मिलती रहेगी। तो इसमें देखो एक नोटिस जारी हुआ जिसके अंतर्गत दे रखा है, देखो ये सभी जिला शिक्षा अधिकारियों के लिए नोटिस है। इसमें दे रखा है देखो, उपरोक्त विषय के संदर्भ में जैसा कि आपको विदित है कि विभाग द्वारा ई अधिगम के तहत कक्षा 10वीं, 11वीं और 12वीं के विद्यार्थियों को टैबलेट व डाटा सिम वितरित किए गए थे। यह वितरण लाइब्रेरी व्यवस्था के माध्यम से किया गया है, जिसके अनुसार टैबलेट विद्यालय की संपत्ति है, अतः विद्यार्थी को स्कूल छोड़ने बदलने की अवस्था में विद्यार्थी द्वारा टैबलेट लाइब्रेरी को लौटाना होगा। इन विद्यार्थियों में से कुछ विद्यार्थी हाई उच्च विद्यालयों 10वीं कक्षा तक के में पढ़ रहे हैं, जिन्हें 10वीं के बाद वर्तमान विद्यालय से किसी अन्य विद्यालय में जाना ही है। इसी तरह 12वीं में पढ़ने वाले विद्यार्थी वार्षिक परीक्षा कर-, पास करने के उपरांत विद्यालय छोड़कर चले जाएंगे। अतः विद्यार्थियों को विपरीत किए, वितरित किए गए टैबलेट के संदर्भ में विद्यालयों को निम्नानुसार दिशा निर्देश जारी किए गए। अब देखो, कई स्टूडेंट क्या है कि कई स्कूलें हैं वो टेंथ क्लास तक ही है और टेंथ के बाद जो स्टूडेंट टेंथ पास करके जाएगा तो वो किसी दूसरी स्कूल में जाएगा, क्योंकि आपकी स्कूल जो है वो टेंथ तक ही है, तो इलेवेंथ में दूसरी स्कूल में जाएगा, तो इस स्टूडेंट को अपना जो पुराना टैबलेट है वो जमा करवाना होगा। कई स्टूडेंट ट्वेल्थ में है तो ट्वेल्थ के बाद उनको स्कूल छोड़नी है, मतलब आपको आगे का कुछ डिसाइड करना है, क्या करना है, मतलब ट्वेल्थ पास आउट होके आप स्कूल छोड़ के जा रहे हो, तो इन दोनों कंडीशन में आपको मतलब अपना टैबलेट है वो जमा करवाना पड़ेगा। दूसरी बात, जो इलेवेंथ के स्टूडेंट है, अब बाई चांस कोई स्टूडेंट है इलेवेंथ का, तो वो किसी कारणवश अपनी स्कूल छोड़ के दूसरी स्कूल में जा रहा है, या फिर किसी वजह से वो आगे पढ़ने का इच्छुक नहीं है, या कोई भी ऐसी कंडीशन जिस वजह से वो इलेवेंथ क्लास को पास करने के बाद ट्वेल्थ में नहीं पढ़ रहा है या किसी दूसरी स्कूल में जा रहा है, तो उसको भी अपना जो टैबलेट है वो जमा करवाना होगा। इसके लिए दिशा निर्देश क्या-क्या जारी किए गए हैं इसमें आप देख सकते हो, किस तरह से आपको जमा करवाने हैं, क्या प्रोसीजर रहेगी, सारी बातें देखने वाले हैं। देखो टेंथ के जो स्टूडेंट हैं, only for the students of government high schools, मतलब गवर्नमेंट हाई स्कूल के जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए। देखो tablet to be taken back from the students and to be updated reset करके on Avsar portal with conditions listed below.
इसमें देखो टेंथ और ट्वेल्थ के जो टेंथ और इलेवेंथ के स्टूडेंट हैं इन जी एस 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 और G M S S S S tablet will remain with the students but the school must ensure safety of the same. उसके बाद ट्वेल्थ के जो स्टूडेंट है उनके लिए tablet to be taken back from the student and to be updated reset करना है on Avsar portal with condition listed below. इसमें देखो क्या क्या कंडीशन दी गई है। देखो इसमें कक्षा दस के जो विद्यार्थी हैं उनके लिए देखो विद्यार्थी द्वारा अपनी बोर्ड परीक्षा के रोल नंबर लेने वाले दिन विद्यालय में अपना टैबलेट, चार्जर, सिम तथा टैबलेट के साथ मिला सामान जमा करवाया जाएगा। मतलब ऐसे कोई भी स्टूडेंट जो टेंथ क्लास में है, जब वो अपना रोल नंबर लेने आएंगे या एडमिट कार्ड जब लेने आएंगे तो उसको अपना टैबलेट है, चार्जर है, सिम है या टैबलेट के साथ जो भी सामान मिला था वो सारा सारा जमा करवाना होगा। टैबलेट जमा करवाए बिना किसी भी विद्यार्थी को किसी भी स्थिति में रोल नंबर जारी न किया जाए। यदि विद्यार्थी के पास टैबलेट का बॉक्स नहीं है तो प्रधानाचार्य यह सुनिश्चित करेगा कि टैबलेट के पीछे उसका I M E I number और परमानेंट मार्कर के साथ लिखा जाए। मतलब ये जो आपके नंबर है, ये आपके अगर आपका बॉक्स नहीं है तो आपके जो I M I, I M E I जो नंबर है वो परमानेंट मार्कर के साथ लिख दे। दायित्व वर्तमान में कक्षा दस के कक्षा प्रभारी, मतलब किसी भी स्कूल में क्लास टेंथ के जो क्लास टीचर हैं उनके लिए ये इम्पोर्टेंट है, उनका कर्तव्य है कि वो जमा करें। उसके अलावा आपको बिना जमा किए आपके जो रोल नंबर है वो नहीं दे। उसके बाद देखो कक्षा 10वीं के विद्यार्थियों की टैबलेट वापस लेने उपरांत स्टॉक रजिस्टर जो टैबलेट वितरित करते समय विद्यालय द्वारा पूर्व में बनाया गया में निम्नानुसार एंट्री करनी है। अब देखो सारी की सारी एंट्री वापस से करनी है। सीरियल नंबर, स्टूडेंट का नेम, एस आर नंबर है, पेरेंट्स का नेम है, आधार नंबर है, I M E I number है और सिम नंबर है, रिसीव टैबलेट, सिम चार्जर सारे सारे रिसीव हो गए क्या, और रिमार्क्स मतलब कोई अगर प्रॉब्लम आ रही है, कुछ टूट गया हो या फिर कवर नहीं है, बॉक्स नहीं है, ये सारी की सारी चीज़ें इसके अंदर एंटर करनी है। उसके बाद देखो कक्षा 10वीं के विद्यालय द्वारा अवसर पोर्टल पर विद्यार्थियों के लिए की गई प्रविष्ट एंट्री को दिनांक 28/2/2022 तक रीसेट किया जाना है। मतलब 28 फरवरी तक ये सारा सारा रीसेट करना है वापस से। कक्षा 10वीं के विद्यालय की ओर से सिम निष्क्रिय डीएक्टिवेशन करने का अनुरोध नहीं किया जाना है। मतलब टेंथ के जो स्टूडेंट है ना उनकी सिम को वापस से डीएक्टिवेट नहीं करना है। मतलब ये अगर विद्यार्थी इलेवेंथ में जाता है तो किसी दूसरे स्टूडेंट को ये मिल जाएगा। उसके बाद देखो क्लास ट्वेल्थ के विद्यार्थियों के लिए कक्षा 12वीं के विद्यार्थियों द्वारा अपनी बोर्ड परीक्षा के रोल नंबर लेने वाले दिन विद्यालय में अपना टैबलेट, चार्जर, सिम तथा टैबलेट के साथ मिला सामान जमा करवाया जाना। मतलब सारी की सारी जो प्रोसेस टेंथ के लिए है वो ही ट्वेल्थ के लिए, मतलब सारे आपकी एंट्री होगी और आपका ये वापस से जमा हो जाएगा। उसके बाद देखो कक्षा 12वीं के विद्यालय द्वारा अवसर पोर्टल पर विद्यार्थियों की की गई प्रविष्ट एंट्री को सेम वही प्रोसेस है जो टेंथ के लिए है।
उसके बाद देखो 10वीं और 12वीं कक्षाओं के लिए सामान्य बिंदु दोनों के लिए विद्यार्थी टैबलेट, चार्जर व सिम को विद्यालय के पुस्तकालय, कंप्यूटर लैब व अन्य स्थान पर सुरक्षित रखा जाए। प्रत्येक विद्यालय द्वारा एक स्टॉक एंट्री रजिस्टर में विद्यार्थियों द्वारा लौटाए गए टैबलेट्स इत्यादि का रिकॉर्ड रखा जाए, जिसमें I M E I number और डाटा सिम का रिकॉर्ड भी दर्ज हो। विद्यालय समय समय पर टैबलेट का निरीक्षण करेंगे कि वह सुरक्षित रखे हैं। यहाँ ये स्पष्ट किया जाता है कि अगर कोई भी टैबलेट विद्यालय से चोरी हो जाता है तो उसकी पूर्ण जिम्मेदारी स्कूल मुखिया की होगी, उसका भुगतान भी स्कूल मुखिया द्वारा ही किया जाएगा। उसके बाद देखो S L C school leaving certificate, उसके अंदर दे रखा है चूंकि विद्यार्थियों को दिए गए टैबलेट संबंधी विद्यालय की संपत्ति है, अतः एस एल सी लेने वाले सभी विद्यार्थियों से टैबलेट वापस लिया जाना अनिवार्य हो जाता है, ताकि आवश्यकता अनुसार अन्य संबंधित विद्यार्थियों को उपयोग हेतु टैबलेट दिए जा सके। इसके संदर्भ में दिशा निर्देश निम्नानुसार है। एसएलसी जारी करने से पूर्व विद्यालय द्वारा संबंधित विद्यार्थी से टैबलेट, चार्जर, सिम विद्यालय में वापस जमा करवाना होगा। यदि विद्यार्थी के पास टैबलेट से संबंधित अन्य सामग्री जैसे कि टैबलेट का कवर है, बॉक्स से जमा करवाया जाना चाहिए, परंतु किसी कारणवश यह सामग्री विद्यार्थी के पास उपलब्ध नहीं है तो भी उसे एस एल सी जारी कर दी जाए। उपरोक्त क्रमांक एक से संबंधित विद्यार्थी का संपूर्ण डाटा अवसर पोर्टल पर रीसेट करें तथा डाटा सिम के डीएक्टिवेशन की रिक्वेस्ट भी अवसर पोर्टल पर डालें। उपरोक्त क्रमांक एक के अनुसार कार्यवाही पूर्ण करने के उपरांत ही विद्यार्थी को एसएलसी जारी की जाए। उसके बाद देखो किसी कंडीशन में अगर आपका फ़ोन चोरी हो जाता है या खो जाता है तो देखो in case of thief lost, चूँकि विद्यार्थी विद्यालय से टैबलेट अपने घर ले जाते हैं तो यदि वे टैबलेट को घर से बाहर जैसे कि कोचिंग सेंटर, ट्यूशन व अन्य किसी स्थान पर ले जाते हैं तो टैबलेट गुमने या चोरी होने की संभावना रहती है। अतः इस संदर्भ में भी दिशा निर्देश जारी किए जाने अनिवार्य हैं, जो निम्नानुसार विद्यालय मुखिया द्वारा संबंधित विद्यार्थी व माता-पिता से लिखित में प्रार्थना पत्र लेने के उपरांत नज़दीकी पुलिस चौकी में विद्यालय द्वारा एफआईआर दर्ज कराई जाएगी। ऐसे संबंधित विद्यार्थी को कोई नया, कोई भी नया टैबलेट जारी नहीं किया जाएगा। उसके बाद देखो यदि किसी विद्यार्थी का सिम गुम हो जाता है तो वह अपने विद्यालय मुखिया को लिखित में प्रार्थना पत्र देगा। इस स्थिति में अवसर पोर्टल पर डीएक्टिवेशन और डीएक्टिवेशन का ग्रीवेंस डालना होगा तथा नए सिम के लिए मांग भी भेजी जानी है। अतः आपसे अनुरोध है कि अधीनस्थ प्रधानाचार्य, हेडमास्टर, स्कूल प्रभावी प्रभारी से इन एस ओ पी एस की अनुपालना करवाना सुनिश्चित करें। इस संदर्भ में कोई चूक होने पर आप स्वयं जिम्मेदार होंगे। तो इस तरह से मतलब सारी की सारी जो प्रोसेस है जिसके तहत आपको जो टेंथ, इलेवेंथ, ट्वेल्थ के जो स्टूडेंट हैं उनको अपना जो टैबलेट है वो वापस से जमा करवाना होगा। सारी प्रोसेस मैंने समझा दी है। तो इस तरह की ये अपडेट थी। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।